Hello everyone, welcome to my secret recipe corner. आज हम बनाएँगे अरवी की एक ऐसी रेसिपी जिसे आपने पहले कभी Enjoy नहीं किया होगा। इसे आप चाय के साथ भी Enjoy कर सकते हैं और स्वाद तो इसका पूछे ही मत, ये बहुत ज़्यादा क्रिस्पी बनती है और बिना किसी खर्च के किचन में रखे मसालों से ही ये बनकर तैयार हो जाती है। तो चलिए बनाते हैं अरवी की एक नई रेसिपी। तो अरवी बनाने के लिए यहाँ पर हमने एक पाव अरवी ली है। सबसे पहले हम अरवी को अच्छे से पानी से वॉश करेंगे। तो अरवी को हमने अच्छे से वॉश कर लिया है। अब हम इन्हें स्टीम देंगे और स्टीम हम इन्हें एक अलग तरीके से देंगे। अगर हम कुकर में पानी डालते हैं और स्टीम देते हैं तो या तो हमारी अरवी ज़्यादा गल जाती हैं या फिर कच्ची रह जाती हैं। तो आज स्टीम देंगे हम इन्हें एक अलग तरीके से। तो चलिए देखते हैं स्टीम देने का एक नया तरीका। उसके लिए लेंगे हम एक इडली स्टैंड। तो सबसे पहले हम इसमें एक एक अरवी को रखते जाएँगे इस तरह से। अब बस इसके ऊपर इसी तरह से दूसरा ढक्कन लगाएँगे और फिर इसमें भी इसी तरह से अरवी को रख देंगे। अगर आपके पास थोड़ा ज़्यादा अरवी हो तो आप सभी ढक्कन में रख सकते हैं, लेकिन मैं दो में ही रखूँगी क्योंकि मैं थोड़ा कम अरवी बना रही हूँ। तो बस इस तरह से अरवी को ढक्कन के ऊपर रख लेंगे और बस स्टीम दे लेंगे। तो उसके लिए लेंगे हम एक कुकर, उसमें डालेंगे एक गिलास पानी और बस इडली स्टैंड को इसमें रखेंगे। अब कुकर की लीड लगाएँगे और बस फिर इसमें एक विसल लगवा लेंगे। कुकर में सीटी आ गई थी। अब हम कुकर को खोल लेते हैं। अरवी को कुकर से बाहर निकालेंगे, इन्हें ठंडा होने देंगे और फिर इन्हें छील लेंगे। तो अब हम एक मसाला तैयार करेंगे। उसके लेंगे वन टीस्पून धनिया पाउडर, हाफ टी स्पून लाल मिर्च पाउडर, हाफ टी स्पून नमक, या फिर आप इसे अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ऐड कर सकते हैं। वन फोर टी स्पून काली मिर्च पाउडर, हाफ टी स्पून देगी मिर्च पाउडर, क्योंकि ये बिल्कुल भी स्पाइसी नहीं होता है, इससे कलर बहुत अच्छा आता है। थोड़ा सा डालेंगे हम हींग, इससे टेस्ट बहुत अच्छा आता है। हींग आप ज़रूर ऐड करिएगा। हाफ टी स्पून चाट मसाला। अब इन्हें अच्छे से मिक्स करेंगे। तो मसाला तो मिक्स हो गया है। चलिए अब अरवी को देख लेते हैं। और अरवी भी ठंडी हो गई है। चलिए अब हम इन्हें छील लेते हैं। तो यहाँ पे सभी अरवी को हमने छील लिया है। अब हम लेंगे दूसरी प्लेट और अब एक अरवी लेंगे। इस तरह से हथेली से अरवी को हल्का सा दबाएंगे ये देखिए इस तरह से और इस प्लेट में रखते जाएँगे। बस सभी अरवी को इस तरह से हल्का सा चेपटा करेंगे और इस प्लेट में रख लेंगे। तो सभी अरवियों को हमने हल्का सा चपटा कर लिया है। अब हम एक तवा लेंगे, तवे पे हल्का सा ऑयल डालेंगे और इसे पूरे तवे पे फैला लेंगे और बस सारी अरवी को तवे पे रखते जाएँगे। हमने सभी अरवी को अच्छे से सेक लिया है। अब हम इन्हें एक प्लेट पर निकाल लेंगे। अब हमने जो मसाला बनाया था उसे लेंगे और एक एक अरवी को इसमें अच्छे से लपेट लेंगे और प्लेट में रखते जाएँगे। अब हम एक कढ़ाई लेंगे, उसमें डालेंगे थोड़ा सा ऑयल और बस एक एक अरवी को इसमें रखते जाएँगे और एक बार फिर से अच्छे से सेक लेंगे। इन्हें सिकते हुए दो तीन मिनट हो गए हैं और जो हमारा बाकी का मसाला बचा था उसे भी हम इन्हीं के ऊपर डाल देंगे, जिससे इन पे अच्छे से चिपक जाए। तो क्या कोई कह सकता है कि आपने अरवी से बनाए हैं? इस तरह से ये बहुत ज़्यादा क्रिस्पी बनते हैं और चाय के साथ भी ये बहुत ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। तो ये बनकर बिल्कुल रेडी हैं। चलिए तो अब हम इन्हें एक प्लेट पर निकाल लेते हैं। तो क्या ये आपने इससे पहले कभी बनाकर ट्राई किए हैं? मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। और ये देखिए, क्या कोई कह सकता है कि अरवी से बने हैं? तो इस बार जब भी आपके यहाँ गेस्ट आएँगे, आप इन्हें बनाकर ज़रूर ट्राई करिएगा। और अगर आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कीजिए और इसी तरह की आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन को प्रेस कीजिए।